सब्सक्राइब कीजिए Gulshad Ansari चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलें और आप कोई भी वीडियोज़ मिस ना कर पाएँ।
अभी कुछ दिन पहले मैंने एक शॉर्ट वीडियो अपलोड की थी glass etching के रिलेटेड, तो काफ़ी लोगों ने वो वीडियो देखी है और कुछ कमेंट भी आई हैं, मैसेजेस आए हैं कि उसको थोड़ा सा डिटेल में बताओ। वो शॉर्ट में समझ में किसी लोगों के, मतलब कुछ लोगों के समझ में नहीं आया कि उसमें किस तरह से अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको करना क्या है, आप गूगल पर जाएंगे और यहाँ पर गूगल पर सर्च करेंगे glass etching डिज़ाइन। तो यहाँ पर इमेजेस में अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह के ब्लैक एंड वाइट टेक्सचर मिल जाएंगे, फ़ोटो मिल जाएंगे, यानी कि जिसको हम वहाँ पर अप्लाई करेंगे कोई भी, या फिर आप बना भी सकते हैं, फ़ोटोशॉप से बना सकते हैं या फिर कोरल ड्रॉ से बना सकते हैं या फिर आप इलस्ट्रेटर से बना सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं। देखिए जिस तरह के ये टेक्सचर हैं और भी मिल जाएंगे, बहुत सारे आपको इस तरह के टेक्सचर मिल जाएंगे। जो भी आप लेना चाहते हैं, जिस भी तरह का आप लेना चाहते हैं उसी तरह का आप डिज़ाइन ले सकते हैं। कुछ इस तरह के भी होते हैं, इस तरह के भी होते हैं। तो जो भी आपको इमेज चाहिए वो ले लेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक इमेज डाउनलोड कर रखी है, वो मैं फ़ोटोशॉप में ओपन कर लेता हूँ। ये मेरे पास एक इमेज है, गूगल से ही डाउनलोड की है, इसको मैं फ़ोटोशॉप में ओपन कर लेता हूँ। तो ये इमेज यहाँ पर मैंने ओपन कर ली है। इसमें अगर साइड में कोई भी लाइन है तो आप उसको क्रॉप कर देंगे। साइड में कोई भी चीज़ नहीं होनी चाहिए, कुछ भी टेक्स्ट ना हो, सिर्फ वही हो जो आपको वहाँ पर टेक्सचर में चाहिए। अगर है तो क्रॉप कर लेना। और बाकी फ़ोटोशॉप के जो मेरे ट्यूटोरियल्स हैं, जो प्लेलिस्ट है, वो भी देख सकते हैं आप। उसमें जो काम की चीज़ें हैं एक आर्किटेक्ट के लिए या 3D visualisation के लिए, तो वहाँ पर मैंने उसमें बहुत सारी चीज़ें बता रखी हैं, वहाँ से आपको बहुत सारी हेल्प मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैंने इसको साइडों में से थोड़ा थोड़ा सा क्रॉप कर लिया है और ये इस तरह का मैंने यहाँ पर इसको बना लिया। अब मैं इसको सेव कर दूंगा यहीं के यहीं और यहाँ से बंद कर दूंगा। अब मैं इसको अगर फ़ोटो को ओपन करके यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, इसकी अगर मैं प्रॉपर्टी दिखाता हूँ आपको, इसका जो साइज़ है, कुछ जो साइज़ रहेगा इसका, इसका रेशो जो रखें फ़ोटो के हिसाब से वही रखें, या तो फिर आप जो भी आपके मॉडल होगा, जो भी आपके पास गिलास का साइज़ होगा, उसी साइज़ के हिसाब से आप इमेज तैयार करेंगे, या फिर मेरे पास ये कोई डिज़ाइन है फ़ोटो में, इसके हिसाब से गिलास का मॉडल यानी कि साइज़ तैयार करूँगा। तो यहाँ पर जो इसकी डायमेंशन है वो दो दो सौ दस और फोर सेवन सिक्स, चार सौ छिहत्तर और दो सौ दस, ये पिक्सल में होती है। इसको आप, आप वहाँ पे 3ds Max में इंच में डाल लो, चाहे एम एम में डाल लो, चाहे मीटर में, सेंटीमीटर में, और उसके बाद स्केल कर लो, तो उसका जो रेशो होता है ना लंबाई और चौड़ाई का, वो ख़राब नहीं होता। तो यहाँ पर मैं एक बॉक्स बना लेता हूँ।
और इस बॉक्स की जो यहाँ से है साइज़ चेंज करूँगा इस तरीके से। इसका था 210 इंच में या कहीं में भी आ जाए, और इस तरह से वो था 476, इस तरह की वो कुछ उसका एक्सपेक्ट रेशो है। बाद में आप चाहे उसको स्केल कर सकते हैं। और यहाँ पर इसकी जो है थिकनेस रहेगी, थिकनेस बहुत कम है, थिकनेस भी डाल देता हूँ कुछ इस तरीके से। ये कोई एक फॉर एग्जांपल कोई मेरे पास एक गिलास है। अब मैं इस गिलास में वो टेक्सचर यहाँ पर लाना चाहता हूँ etching में। तो यहाँ पर मैं मटेरियल एडिटर ओपन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर जो पहला मटेरियल बनाता हूँ, फर्स्ट स्लॉट को ले लेता हूँ मैं यहाँ पर। ये स्लॉट मैं थोड़े से कम कर लेता हूँ जिसमें आपको थोड़ा सा और क्लियर दिखे, थोड़ा सा बड़ा दिखे। यहाँ पर ऐसे रख लेता हूँ। तो ये वाला स्लॉट में यहाँ पर मैं बिटमैप में वही इमेज ले लूँगा। इस इमेज को उठा के यहाँ पर ले लिया मैंने। अब अगर मैं इसमें अप्लाई करता हूँ और शो शेडेड मटेरियल करता हूँ तो ये यहाँ से मैं देख सकता हूँ साइज़ इसका बिल्कुल जैसा मुझे चाहिए वैसा ही यहाँ पर आ रहा है। लेकिन यहाँ भी दिखेगा, साइडों में यहाँ पर भी दिखेगा, उसका सबका हम सॉल्यूशन करेंगे। तो ये जो मैंने बॉक्स बनाया इसमें मैंने कोई सेगमेंट नहीं लिया अभी मेरे पास। अगर मैं इसको एडिट पॉली करूँगा तो ये पूरा एक प्लेन होगा, पीछे का ये पूरा एक प्लेन होगा। तो इसको मैं ऐसे रखता हूँ। दूसरा मैं स्लॉट लेता हूँ और यहाँ पर मैं इसका मटेरियल बना लेता हूँ। इसको डिफ्यूज़ में मैंने ब्लैक कर लिया और गिलास का मटेरियल बना रहा हूँ मैं। और रिफ्लेक्शन को थोड़ा सा वाइट रखा और रिफ्लेक्शन को मैंने यहाँ से प्योर वाइट रख लिया एक तरह से। और जो फोक कलर है, फोक कलर को यहाँ से 254 या 253 कर लिया, ओके बटन पर क्लिक कर दिया। और मैंने इस वाले ऑब्जेक्ट में अप्लाई किया और इस तरह से रख लिया। अब मैं यहाँ पर एक इसको थोड़ा सा प्लेन व्लेन लाइट वाइट लगा लेता हूँ इसको रेंडर में देखने के लिए। तो मैंने यहाँ पर कोई प्लेन बना लिया ऐसे ही, और इस प्लेन का कलर थोड़ा सा यहाँ पर ग्रे कलर का कर दिया और लाइट बना लूँगा यहाँ पर, जो vray प्लेन लाइट होती है नॉर्मली वो मैंने यहाँ पर बना ली। और इसको मैं ऊपर रख लूँगा क्योंकि मुझे देखना है रेंडर में। और थोड़ा सा इस तरह से रोटेट कर लिया और थोड़ा सा इसको फिर रोटेट करके मैंने इस तरह से रख लिया और इसको मूव करके यहाँ पर रख लिया। और ये जो है मैंने जो प्लान बनाया था, इस प्लान को रोटेट करके कॉपी कर लूँगा पीछे करने के लिए इसके ऐसे, और इसके इधर भी रखूँगा मैं इसे।
और शिफ्ट एफ कर लेंगे, सेव फ्रेम दिखेंगे और जूम वूम करके रख लो, मुझे फ़िलहाल देखना ही तो है बस। वैसे ही इसको थोड़ा सा स्केल कर देता हूँ मैं, मैंने ऐसे रख लिया और यहाँ पर राइट क्लिक करके इसको कर लेता हूँ set current view as home. अब मैं जूम वूम भी करूँगा तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो मेरा यहाँ पर ये ऐसे देखने को मिलेगा। अब मैं अगर रेंडर करके देखता हूँ यहाँ पर तो ये इसमें गिलास का मटेरियल आ गया। थोड़े से लाइट के मल्टीप्लायर को बढ़ा लेता हूँ, यहाँ पर थर्टी है, इसको मैंने कर लिया हंड्रेड और इसको भी हंड्रेड कर देता हूँ। और अगर अब आप यहाँ पर देखते हैं तो ये देखिए अभी नॉर्मली गिलास है। थोड़ा सा इसको रोटेट करता हूँ मैं, जिससे देखने में आसानी से दिखे। ठीक है, तो देखिए अभी तो कुछ नहीं है इसमें, गिलास है बस। लेकिन अगर मैं यहाँ पर अब दूसरा मटेरियल बना लेता हूँ, एक, एक और मैंने स्लॉट लिया और यहाँ पर मैंने इसमें डिफ्यूज़ कलर को सपोज़ करो वाइट कर दिया, रिफ्लेक्शन को ऑलमोस्ट इतना कर दिया, रिफ्रैक्शन को मैंने यहाँ पर रख लिया इतना, और यहाँ पर इसमें जो फोक कलर है इसको भी मैंने थोड़ा सा कम कर लिया। और यहाँ पर जो रिफ्रैक्शन मैप होता है, रिफ्रैक्शन मैप में वो वाली इमेज ले लूँगा मैं, ये वाली इमेज रिफ्रैक्शन मैप में ले लूँगा। तो अब इसमें क्या होगा, जहाँ पर ये ब्लैक है वहाँ पर मुझे वाइट कलर दिखेगा, और जहाँ पर ये वाइट है ना वहाँ पर रिफ्रैक्शन यानी कि वहाँ पर ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, और जहाँ पर ये ब्लैक जगह है वहाँ पर ये मुझे इस तरह की etching देखने को मिलेगी। तो अगर मैं ये वाला मटेरियल अप्लाई करता हूँ तो वो सारी जगह अप्लाई होगा। तो अगर आप देखेंगे तो पीछे भी अप्लाई हो गया और यहाँ भी अप्लाई हो रहा है, ये सब जगह पर अप्लाई होगा। हल्का सा अगर मैं इसको वापस रोटेट करता हूँ ऐसे और देखेंगे आप तो डिज़ाइन जो है वो आपको सही नहीं दिखेगा जैसा आपको चाहिए। ये देखिए यहाँ पर उल्टा दिख रहा है ना उधर भी। अगर आप एक ही तरफ लेना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे, मैं वापस से ये वाला जो मैंने पहले वाला मटेरियल बनाया था ये वाला मैंने इसके ऊपर अप्लाई कर दिया और इसको एडिट पॉली कर लेता हूँ। कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली कर लो चाहे यहाँ से आप इसको, या फिर मॉडिफायर लिस्ट से ही आप इसको एडिट पॉली कर सकते हैं। और इसका पॉलीगॉन सेलेक्ट कर लो, ये वाला एक सिर्फ इस वाले पॉलीगॉन में ये वाला मटेरियल अप्लाई कर दो।
और अब रेंडर करके देखो तो इसमें अभी भी पीछे भी सारा मटेरियल देखने को हमें मिल रहा है। तो इसमें हम और क्या कर सकते हैं, अगर अभी भी आपको इसमें पीछे दोनों टेक्सचर दिख रहे हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर मल्टी सब ऑब्जेक्ट भी बना सकते हैं। अगर ये प्रॉपर नहीं दिख रहा है तो हम इसमें मल्टी सब ऑब्जेक्ट बना लेंगे। सिर्फ ये वाले प्लेन में हम वो वाला मटेरियल लेंगे जो टेक्सचर वाला है, बाकी सब जगह पर हम वो दूसरा वाला मटेरियल लेंगे। तो मल्टी सब ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ मैं यहाँ पर। इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया, vray material पर मैंने क्लिक किया और यहाँ पर मैं अगर टाइप करता हूँ multi multi sub object, okay button पर क्लिक कर दिया। कीप ओल्ड मुझे रखना नहीं है, डिस्कार्ड कर दिया ओल्ड, कोई भी रखना मुझे। सेट नंबर में यहाँ पर मैंने इसमें कर दिया दो ही नंबर मुझे चाहिए, दो ही मटेरियल आईडी चाहिए। ओके बटन पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर एक में तो मैंने रख लिया ये वाला, कॉपी कर दिया, इंस्टेंस नहीं कर रहा। और एक में रख दिया मैंने ये आईडी नंबर टू में, ये भी मैंने यहाँ पर कॉपी कर दिया। अब मुझे पता है टू नंबर में ये वाला है टेक्सचर वाला और वन नंबर में ये वाला है। तो इसका जो पॉलीगॉन है, सारे पॉलीगॉन को पहले मैंने सेलेक्ट किया और इसकी सेट आईडी कर दी यहाँ से वन, और ये वाले पॉलीगॉन की सेट आईडी मैंने कर दी यहाँ से टू, और इसमें मैं मटेरियल अप्लाई कर दूंगा ये वाला। अब आप इसमें रेंडर अगर करके देखेंगे तो अब ये वाला ही सिर्फ टेक्सचर देखने को आपको मिलेगा। इसको थोड़ा सा मैं यहाँ से रोटेट करके साइड से दिखाता हूँ ऐसे। तो अब इसमें देखिए सिर्फ सिंगल साइड इसमें टेक्सचर आ रहा है और जो गिलास का कलर है वो इतना ज़्यादा क्यों दिख रहा है, आप यहाँ से फोक कलर को चेंज कर सकते हैं। इसमें जाएंगे यहाँ से और इसका जो फोक कलर मैंने यहाँ पर लिया था ये, इसको आप कम कर देंगे। अब ट्राई करके देख लो, देखिए अब कम हो गया, गिलास आ गया और इधर साइड में हैचिंग आ गई। चाहे फोक कलर जो है एक नंबर यहाँ से बढ़ा के देख लो, टू फाइव फोर कर लो, यानी कि टू फाइव फाइव अभी भी ज़्यादा आ रहा है तो कोई बात नहीं। यहाँ से डेप्थ भी आप कम कर सकते हैं, जैसे वन है तो यहाँ से पॉइंट फाइव कर सकते हैं, और भी ज़्यादा कम कर सकते हैं पॉइंट वन, या फिर आप इसको टू फाइव फाइव ही रख सकते हैं ओनली, आपके ऊपर डिपेंड करेगा क्योंकि ये डेप्थ के हिसाब से होता है, ठीक है। तो अगर आपको सिर्फ एक साइड में ही etching चाहिए तो उसका तरीका ये रहेगा जो मैंने अभी आपको बताया। अब अगर इसमें दूसरी साइड भी आपको ये टेक्सचर चाहिए उसके लिए क्या करना होगा, देखिए अभी तो सही दिख रहा है ना ये।
अगर आपको दूसरी साइड भी ये वाला मटेरियल चाहिए, इसमें ये वाला हैचिंग चाहिए दोनों तरफ, तो उसके लिए आप इसमें मटेरियल आईडी ले लेंगे। इसको तो हमने यहाँ से कर लिया था टू, अब इधर वाली को भी मैं कर दूंगा यहाँ से सेट आईडी टू कर देता हूँ और देखते हैं क्या आता है यहाँ पर। अगर मैंने दोनों तरफ टू कर दिया, अब मैं इसको रेंडर करके देखता हूँ तो वही काम हुआ, ये उल्टा हो रहा है, इसका उल्टा हो रहा है। तो यहाँ पर मैं इसमें क्या करूँगा, जो पीछे वाली है इसको मैंने कर देता हूँ यहाँ से सेट आईडी थ्री, सेट आईडी थ्री, और मटेरियल में चलते हैं वापस। अब यहाँ पर इस वाले मटेरियल में वापस जाएंगे और आईडी यहाँ पर अभी हमारे पास दो ही हैं, सेट नंबर पे क्लिक करके मैं तीन ले लेता हूँ, यहाँ से तीन हो गई, और तीसरी में भी ये वाला ही ले लेता हूँ, कॉपी कर लिया। ठीक है, नाम सेम है तो नाम बदल लेता हूँ पहले, तो इसका कुछ भी नाम रख लिया। ठीक है, अब इसके अंदर जो यहाँ पर रिफ्रैक्शन में जो मैप लगा हुआ है इसका नाम भी बदलना ज़रूरी है, नहीं तो वो सेम रहेगा उसका नाम। इसका कुछ भी नाम रख सकते हैं आप। और यहाँ पर इसको हम एंगल में, मैं थोड़ा सा इसको रोटेशन दे देता हूँ, मैंने यहाँ से वन एट्टी किया और अब आप इसको रेंडर करके देखो, अभी भी इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा छोटा करके रखता हूँ और यहाँ से एंगल चेंज करता हूँ, ये रहा। वी में मैंने यहाँ पर एंगल किया वन एट्टी, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे इस तरह का देखने को मिल रहा है। अगर मैं इसको रोटेट करता हूँ तो दोनों तरफ जो है इसमें यहाँ पर गिलास की हैचिंग नज़र आ रही है। ठीक है, ये इस तरह का ये हैचिंग आ जाएगा इसमें। आप चाहे तो फिर इसमें और ज़्यादा डिटेल ऐड कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं इसमें डिटेल ऐड कर सकते हैं। और जैसे फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पर इसमें मैंने ये मैप लगाया हुआ है रिफ्रैक्शन में, इसी को आप यहाँ से बम्प में भी लगा लो और कॉपी कर दो, और ये थर्टी हो रहा ना, इसको कम कर दो, फाइव कर दो, टू कर दो। वापस जाएंगे यहाँ से, और इस वाले में भी जो रिफ्रैक्शन में मैप लगाया है इसको यहाँ से कॉपी करके और यहाँ से बम्प में लगा देंगे, कॉपी कर देंगे और बम्प की वैल्यू को फाइव कर देंगे, क्योंकि बहुत हल्का सा बम्प होता है, इतना ज़्यादा बम्प नहीं होता इसमें। अब आप अगर रेंडर करके देखेंगे तो आपको ये उभरा हुआ भी देखने को मिलेगा। थोड़ा सा अगर ज़्यादा पास से देखेंगे जूम करके तो ये इस तरह से आपको यहाँ से उभरा हुआ देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से कोई भी गिलास के ऊपर आपको हैचिंग वर्क दिखाना है तो आप इसी तरीके से दिखा सकते हैं, चाहे वो कोई कंपनी का लोगो हो, नाम हो या कोई भी पैटर्न हो, वो आप इसी तरीके से बहुत ही आसानी से गिलास के ऊपर लगा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ पूरे तरीके से समझ में आ गई होगी। और आपको जो भी क्वेश्चन है कमेंट में डाल सकते हैं, उसका इसी तरीके से वीडियो बन जाएगा और आपको उसकी प्रॉब्लम जो है आपको प्रॉब्लम आ रही है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी जल्दी ही। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, आपके नई कमेंट्स के साथ में। साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गरीबों की मदद करें। Thank you.